जबूस्तों आपका स्वागत आपके चनल info4EARN में हमने काफी सारे वीडियो बनाया है ईमंग एप पे ये वीडियो इमपोर्टट इसलिए है कि काफी सारे हमारे भाई है गौर्मिंट जॉब में हो या फिर प्राइवेट जॉब में हो प्राइवेट जौ непी जारेशन फ़री सब्सट है प्राइवेट जॉब वाले हो या कnd जोल लेबर हो यह रोचना का प्रॉट सुल्पर पीएफ द्हुर्न novI नूंबर में जा से जा रहे ओ तो पीएफ नंबर स variety चाहिए आप एक कंपनी में काम करो, दूसरे कंपनी में काम करो, उससे कोई फरक नहीं पड़ता है, UAN नमबर आपका सेम रहेगा, बट उसके इन्फोर्मेशन या पास्बुक के बाइंगे कितना डिपॉजिट रहा क्या जानना है, और या फिर विड्रॉल करना है, तो कैसे करेंगे, UMAG एप से मैं आपको बताऊंगा, बहुत से बपल है, और आपको यह ध्यान रखना है, तो आपको देखिए, UMAG लॉग इन आपको मैंने बताया था, कैसे किया जाता है, उसमें मोबाइल नमबर डालना, OTP आएगा, और आप लॉग इन हो जाएंगे, ठीक है, लॉग इन होने के बाद आपको क्या करना है, इधर आप नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको एक option दिखेगा, EPFO, EPFO में सर्च करेंगे हम, तो request for advance, raise claim, scheme certificate, view pass book, raise claim, track claim, download UAN card, ठीक है, view pension book, तो हमें यहाँ पर generally आपको देखोगे, कि हम लोग काम करेंगे, यह देखेंगे, download UAN card को सर्च करेंगे, और हम भी services लेने के कोशिश करते हैं, तो हम लोग अपना, जो UN number है वो डालेंगे, और enter करेंगे, तो आपको OTP है, OTP किस पर आएगा, आपको ध्यान रखना है, जैसे यहाँ पर आ गया है, और हमने ये डाल दिया, देखें हमने submit कर लिया है, और यहाँ पर date of birth पुछेगा, जो आपको डालना है, जिसका भी हो, date of birth डालने के बाद आपको submit कर रहा है, submit करने के बाद देखें, यह कार्ड बनके आदि उनुसल अकाउंट नंबर यहां सारे डिटेल आ गया है और हम इसको डाउनलोड क्लिक करेंगे तो यह डाउनलोड हो जाएगा दोस्तों देखा कितना सिंपल और आसान तरीका है इसी तरह से हम लोग क्लेम भी रेस कर सकते हैं अपना पासबुक भी दे किया तो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया वहाँ बहुत सिंपल तरीका है तो इसको आप यूज कर सकते हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अपना ध्यान रखिए जहिंद